गाइस अस्सलाम वालेकुम and welcome back to the another new video. Mother vlogs में आप सभी का welcome है। ड्यूरिंग प्रेगनेंसी यानी प्रेगनेंसी के दरमियान फ़िश खाना चाहिए या फिर नहीं, अगर खाते हैं तो इसके क्या फ़ायदे हैं। और हम आज बात करने वाले हैं सेकेंड trimester यानी चार से छः महीने के बीच में आपको क्या फ़िश खाना चाहिए, अगर खाते हैं तो इसके क्या फ़ायदे होते हैं, हेल्थ बेनिफिट क्या होते हैं और कब खाना चाहिए, तो इसके बारे में बा, बात करेंगे। अगर खाते हैं तो बच्चे को इससे क्या फ़ायदा पहुंचता है, इसके बारे में भी डिटेल में डिस्कस करूंगी। आज की जो वीडियो है ये सेकेंड trimester को लेकर है। सेकेंड trimester स्टार्ट होता है चार महीने से, यानी तीन महीने तक फर्स्ट trimester, चौथे महीने से सेकेंड trimester स्टार्ट होता है। चार से छः तक ही होता है सेकेंड trimester, यानी चार पाँच छः इन तीन महीनों में क्या आपको फ़िश खाना चाहिए, अगर खाते हैं तो क्या इसका आ, कितना बेनिफिट है बेबी को, क्या ये खाना सही है। तो आज का क्वेश्चन यही है, सेकेंड trimester में फ़िश खाना चाहिए या फिर नहीं। Isfishgoodinsecondtrimester, second trimester में फ़िश खाना गुड है या फिर नहीं, आज का क्वेश्चन है। होप करती हूँ समझ में आया होगा और मैं अच्छे से समझा पा रही होंगी। तो अगर आपको ज़री सी भी अच्छी लगी वीडियो तो कमेंट करके ज़रूर बताना। तो answer is and the omega three fatty acid in many types of fish can promote a baby's health brain development. तो देखा आपने, फ़िश में पाया जाता है ओमेगा थ्री फैटी एसिड जो कि बेबी को उसके ब्रेन डेवलपमेंट में हेल्प करता है। तो कई लोगों का मिथ है कि फ़िश नहीं खाना चाहिए, नहीं आप खा सकते हैं। यहाँ पर विथ प्रूफ आपको देख रहे हो मैं, इसीलिए ऐसी वीडियोस बनाती हूँ ताकि विथ प्रूफ आप लोगों के साथ शेयर करूँ। जिसको भी मेरी लैंग्वेज समझ में नहीं आती है तो वो एटलीस्ट पढ़ कर तो भी इन फ़ायदों को हासिल कर सके। तो यही इंटेंशन होता है मेरी वीडियोस को ऐसा बनाने का, मेरा यही पर्पस है। तो fish is helpful to baby के हेल्दी ब्रेन डेवलपमेंट में, as long as you avoid fish known to be high in mercury और कंटेन विथ पोलूटेंट्स। ये जो भी फिश है मरकुरी और पोलूटेंट्स, इसको अवॉइड करना है आपको। Sea food can be a regular part of your healthy eating plan during pregnancy. तो आप इसको आप रेगुलर खाने का आपका जो है डाइट में यूज़ कर सकते हैं, regular part of your healthy eating plan, यानी आपके खाने में आप फ़िश डेली यूज़ कर सकते हैं, इतनी सेफ्टी है मानी जाती है। तो आप कोशिश करें, अगर आपको ज़्यादा खाने से आपको डर वगैरह लग रहा है तो एटलीस्ट वीक में एक बार तो खाएं, जिससे बेबी का जो ब्रेन डेवलपमेंट है वो बहुत अच्छे से हो और आपको थ्री ये जो ओमेगा फैटी एसिड है ये आपको प्रॉपर मिले, बच्चे की अच्छा डेवलपमेंट हो, बेबी हेल्दी बने। तो कोई भी ऐसी नहीं होगी जो मदर जो बेबी को हेल्दी ब्रेन डेवलपमेंट में जो भी खाना चाहते हैं आप वो उसको नहीं देना चाहेंगी। तो कई तरीके के मिथ्स पाए जाते हैं कि फ़िश नहीं खाना चाहिए, इसको खाने से इफ़ेक्ट होता है, हीट होता है, प्रॉब्लम्स होते हैं, मगर नहीं, ये सारे मिथ है, ये गलत फहमियाँ है। फ़िश खाने से बेबी का जो दिमाग है उसका विकास बहुत अच्छे से प्रॉपर तरीके से होता है। तो यहाँ पर लिखा भी गया है टाइप्स ऑफ फ़िश, बहुत सारे टाइप्स ऑफ फ़िश है अलग अलग तरीके के। कोशिश करें कि किसी एक अच्छी फ़िश को आप थोड़ी जानकारी करके परचेज़ करें और अच्छे से धोकर फ्रेश जो भी है उसको फ्रेश ला कर अच्छे से कुक करके खाएं, रॉ ना खाएं। तो कई जगह पे रॉ अनकुक वगैरह खाने से भी पेट ख़राब होता है। वीडियो अच्छी लगी तो do like subscribe.